बनिए हमारे Eagle Tech Family के नई मेंबर सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को पेटियम के सार्णिंग के बारे में वीडियो बताया था उसमें बहुत सारे औरोग मुझे कॉमेट करे थे कि उनको फ्रीचार्ज वालेट का उप्सन नहीं मिल रहा है उसके बाद किसी को कैश बैक नहीं मिल रहे है तो आप इस वीडियो को अन तक देखते रहो तो आपको प्रतलग जाएगा कि आपको अगर कैश बैक नहीं मिला तो क्यों नहीं मिला आपको कैश बैक लेने के लिए क्या क्या करने होंगे और उसमें आपको क्या क्या चीज ध्यान में रखना चीए था तो चलिए दोस्तों मैं इस वीडियो को स्टार्ट कर लेता हूँ सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको अगर PayUNow और Free Charge Offer के बारे में कुछ नहीं पता यानि कि आपको अगर ये भी नहीं पता कि PayUNow पे Free Charge से पेमिन करने के लिए कुछ पैसे मिलते हैं तो आप सीधा एक काम करो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जाओ PayUNow का फर्स्ट वेन वीडियो होगा उसको पहले देख लो उसके बाद इस वीडियो को देखो अब अभी इस वीडियो को स्टॉप कर दो उसके बाद उस वीडियो को पूरा एकदम देखो आपको 90% चीज़े समझ में आ जाएंगी बाकी 10% चीज़े जो है आप इस वीडियो से पता कर लेना और दोस्तो जिन लोगों को pay you know free charge offer के बादे में पता है जो लोग already offer apply कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो में आगे बर सकते हैं दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको वही offer बताऊंगा with some modification मतलब कि दोस्तो कुछ कुछ चेंज मैं आपको दूँगा जो की बहुत important है अगर आप उन्हें apply करते हैं अगर आप उन्हें ध्यान में रखते हैं तो आप भी बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं पहले modification तो मैं आपको ये दूँगा मैं आपको पिछले वीडियो में बताया था कि आप पहले ही अपने फ्रिजाज वालेट में 1000 रुपे एड कर लो तो उससे क्या होता था कि आप डेकली फ्रिजाज वालेट से पे कर सकते थे लेकिन दोस्तों इस बार मैं आपको बता रहा हूं कि आप पहले से फ्रिजाज वालेट में पैसा एड मत करो नहीं भी करोगे तो भी चलेगा उसके बाद दोस्तों आप पेउन आप को ओपेन करो रिक्वेस्ट पेमेट आप्सेन पे जाओ 500 रुपे अमाउर दो मैसेज में कुछ भी टाइप करो हाई हलो उसके बाद आप क्रियेट लिंक पे क्लिक करो आपको एक लिंक दिया जाएगा आप इस लिंक को कॉपी करके आ बहुत हो को प्रॉब्लेम हो रहा था कि उनको वालेट के सेक्षिन पर जाके फ्रीचार्ज का ओप्सेन नहीं दिख रहा था देखो मेरे केस में तो फ्रीचार्ज का ओप्सेन मुझे दिख रहा है अगर आपको फिर भी नहीं दिख रहा है तो आप एक काम कर सकते हैं पर सि ता सकते हो कि क्यों फ्रीजाज ओप्सन नहीं दीख रहा है फिर आपको सायद कुछ सलूशन मिल जाए और अगर आपको देख रहा है तो फ्रीजाज ओप्सन पर सिलेट करके आप कंटिन्यू कर दो जैसे ही कंटिन्यू करोगे तो अगर आप इससे पहले पर दे दो उसके बाद कंटिन्यू करो उसमें एक OTP आएगा उस OTP को आप दे दो उसके बाद कंटिन्यू करो तो इस बार जो में इंटरफेस आपके सामने आएगा इसमें आपको एक चीज़ ध्यान से देखना है आपको अगर यहां पर ग्रीन कलर का रूपीस 50 कैस बैक दिख देख रहा है तो आप इहीं स्टॉप हो जाना आपको कैस बैक नहीं मिलेगा तो फिरसे आप एक काम कर सकती हो आप साइन इस डिफरेंट यूसर में जाके दूसरा कोई फिरिज़ आपके पास होगा तो उससे आप ट्राइ कर सकते हो अगर उस एकांट पर आपको दिख रहा है दोस्तों यहाँ पर से आपको डेबिट कार नेट बैंकिंग ऑप्सन मिल जाएगा तो फिर आप डेबिट कार अप्सन पर जाके आप पे कर सकते हैं यहाँ पर मेरा कार्ड सेफ है मैं CBB कोट बगारा दे देता हूं OTB आ जाएगा OTB दे देता हूं continue कर देता हूं मेरा पे कर रहा हूं कि वीडियो कब अंतक देखो क्योंको दोस्तों में इस वीडियो मां को बताने वाला कि अल्ले में यह ट्रिक क्या है और सभी important step इस offer के regarding तो आप इस offer को अगर रूटना चाहती हो अच्छे से apply करना चाहती हो तो सभी step important है एक भी step मिस करोगे आपको cashback सायद से नहीं मिलेगा और फिर आप मुझे comment करोगे कि भाई नहीं मिल रहा हूं तो आप देख सकते हैं कि मुझे 50 रुपय का cashback मिल चुका है मैंने पहले 500 रुपय का payment किया मुझे 50 रुपय का cashback मिल गया मैं आपको बता रहा था कि offer twice per user है मैं क्या फ्रिचा जी आपको बता रहा थ किया दो उसमें भी दिखा चुका हूं बहुत ही सिंपल से स्टेप है जो अपने अभी अभी किया सेम जीज़ो अभी करो आप रिकोष्ट पेमेंट पर जाओ 500 रुपय करो पेस्ट करो फिर से फ्रिचाज में जाके पे करो अपने सेम अकाउंट से पे करो ध्यान रखना कि अगर आपको दिख रहा है तो फिर से पेमेंट कर दो आपको कैस बैक मिल जाएगा तो आपने दो बाड़ी 500 रुपय करके पेमेंट करेंगे तो आपको एक्स्टा 50-50 करके 100 रुपीस अपने फिचाज आकाउन पर मिल जाएंगे यानिकि दोस्तों टोटल आपके पास से तो बहुत ही अच्छा है अगर आपको दो मिनिट में पेमेंट रुपीस अपने बैंक अकाउन पर मिल रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया है दोस्तों आप अगर उस 100 रुपय को भी अपने बैंक पर लेना चाहते हैं तो फिर वही करो रिकुस्ट पेमेंट अप्शन पर करते हैं उसके लिए स्पेशल वीडियो आपके लिए मैंने बना के रखा है कैसे फ्रीजाज अकाउंट के बैलेस को पेटने पर ट्रांसपर किया जाता है उस वीडियो का लिंक मैं निचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप उसको भी चेक कर लेना देखो मैंने आप को तीन चार्ज फ्रीजाज अकाउंट से अपलाई किया और जो चीज मुझे पता चला मैं आपको साथ यार करता हूँ देखो आपका फ्रीजाज अकाउंट क्यो आईसी हो कोई फराग नहीं पड़ता आपको कैस्बग मिलेगा तो आपके पास अगर एक पेउना अकाउंट हैं और unlimited free charge अकाउंट से हैं तो सभी में आप 100 रुपे 100 रुपे करके ले सकते हो मतलब कि दोस्तो आपके पास जितना भी नंबर्स होगा सभी में आप free charge का अकाउंट बनाओ उसके बाद दोस्तो आप request payment option में जाके 500 का request करो link पे जाके दोस्तो free charge option पे जाके pay करना फिर दोस आपको दोस्तो उस अकाउंट पे भी दो बारी 50 बिज़र करके cashback मिल जाएगा तो इसी तरह से आपके पास जितना भी free charge अकाउंट होंगे सभी में आप 100 रुपे करके ले सकते हो यानि कि दोस्तो आपके पास एक पेवना अकाउंट है तो आप 100 रुपे 100 रुपे 100 रुप पेवल हुआ कि नहीं हुआ मैं जब कल सारी 11 बजी उस वीडियो का अपलोड किया तब आप लोग परेशान हो रहे थे मतलब मुझे comment कर रहे थे फिर मैंने सुचा रहे या क्या हो गया इतना अच्छा इस खासा offer था मेरे लिए तो सभी अकाउंट पे अपले हो गए आप ल इस वीडियो में इतना ही फिर मिल देख लिए वीडियो में तब तक के लिए खुचे रहिएगा